हेलो दोस्तों, मैं हूं विक्रम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल GK ki DUNIYA। जी हाँ दोस्तों, GK ki DUNIYA। और इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ टॉप 80 क्वेश्चंस फॉर ALP। जी हाँ दोस्तों, ALP के ELECTRICIAN TRADE वालों के लिए टॉप 18 क्वेश्चन का ये पार्ट थर्ड है। जी हाँ दोस्तों, पार्ट थर्ड। तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं आप लोगों के लिए हर दिन नए-नए वीडियोज लाता रहूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं 30 नंबर क्वेश्चन से, क्योंकि हमने 30 नंबर क्वेश्चन पहले भी कर लिया है, इसीलिए एक बार फिर से 30 नंबर क्वेश्चन की ओर से स्टार्ट करते हैं। तो कहा जा रहा है तापीय बिजली पॉइंट में प्रयुक्त होने वाले कोयले में राख की मात्रा कितनी होती है। दोस्तों कितनी होती है? तो ऑप्शन ए करीब 5%, बी करीब 10%, सी करीब 20% और डी करीब 0%। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी। जी हाँ दोस्तों, करीब 20%। इसी के साथ बढ़ते हैं 31 नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है किसी थर्मल पावर प्लांट, जी हाँ दोस्तों किसी थर्मल पावर प्लांट की दक्षता करीब कितनी होती है? ऑप्शन ए 100%, ऑप्शन बी 85%, ऑप्शन सी 80% और ऑप्शन डी 35%। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी 35%। इसी के साथ बढ़ते हैं 32 नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है भारत में ऑपरेटिंग आवृत्ति कितनी हर्ट्ज है? जी हाँ दोस्तों, भारत में ऑपरेटिंग आवृत्ति कितनी हर्ट्ज है? तो option A 0 hertz, option B 50 hertz, option C 60 hertz और ऑप्शन डी 100 हर्ट्ज। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन बी 50 हर्ट्ज। इसी के साथ बढ़ते हैं इकतीस नंबर के, सॉरी 33 नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है जब दो ट्रांसफार्मर, जी हाँ दोस्तों, जब दो ट्रांसफार्मर समांतर क्रम में काम कर रहे हैं तो वे किस के आधार पर लोड बांटेंगे? यहाँ तो जी हाँ दोस्तों, वो किसके आधार पर लोड बांटेंगे? ऑप्शन ए लीकेज रिएक्टेंस के आधार पर, ऑप्शन बी चुंबकीय धारा के आधार पर, ऑप्शन सी प्रति इकाई प्रति बाधा के अनुसार, ऑप्शन डी केवीए रेटिंग के अनुसार। तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी केवीए रेटिंग के अनुसार। इसी के साथ बढ़ते हैं 34 नंबर क्वेश्चन की ओर। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे 34 नंबर क्वेश्चन मिसिंग है। इसी के साथ बढ़ते हैं 35 नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है कॉमन बेस ट्रांजिस्टर, जी हाँ दोस्तों कॉमन बेस ट्रांजिस्टर विन्यास का करंट गेन कितना होता है? जी हाँ दोस्तों, कॉमन बेस ट्रांजिस्टर विन्यास का करंट गेन कितना होता है? ऑप्शन ए बीस, ऑप्शन सॉरी दोस्तों ऑप्शन ए बीस, option B zero point nine five, option C सौ, ऑप्शन डी पाँच सौ। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी 0.95। इसी के साथ बढ़ते हैं छत्तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है जर्मेनियम, जी तो जर्मेनियम डायोड की डिप्लेशन लेयर के समांतर वोल्टेज कितनी होती है? जी दोस्तों समांतर वोल्टेज कितनी होती है? Option A 0.3 voltage, option B 0.7 voltage, option C 0.5 voltage और ऑप्शन डी 3 वोल्टेज। तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ए 0.3 वोल्टेज। इसी के साथ बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर सैंतीस की ओर। कहा जा रहा है प्राइमरी, जी तो प्राइमरी पथ की 100 से 200 एम्पियर विद्युत विद्युत धारा को केवल एक से दो एम्पियर विद्युत धारा परिवर्तित किया जाता है, तो किस माध्यम से? तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन ए धारा परिणामित्र के द्वारा, ऑप्शन बी पोर्टेबल परामित्र के परिणामित्र के द्वारा, option C clip on tester के द्वारा और option D slippered core tester के द्वारा। तो सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ए धारा परिणामित्र के द्वारा। इसी के साथ बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर अड़तीस की ओर। कहा जा रहा है परिणामित्र, जी हाँ तो परिणामित्र स्टार डेल्टा संयोजन में प्राइमरी फ़ेज़ वोल्टेज कितना होता है? जी हाँ तो प्राइमरी फ़ेज़ वोल्टेज कितना होता है? Option A V L, option B V L बटा three, option C three V L और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी वी एल बटा थ्री। इसी के साथ बढ़ते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है खुला परिपथ, जी हाँ तो खुला परिपथ परीक्षण द्वारा किसका मान ज्ञात किया जाता है? Option A iron loss, option B copper loss, option C यांत्रिक हानि, ऑप्शन डी विद्युत हानि। तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ए आयरन लॉस। जी हाँ तो आयरन लॉस का मान ज्ञात किया जाता है। इसी के साथ बढ़ते हैं चालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है ट्रांसफार्मर की दक्षता कितनी होती है? दोस्तों ट्रांसफार्मर की दक्षता कितनी होती है? ऑप्शन ए पच्चीस प्रतिशत, ऑप्शन बी पचास प्रतिशत, ऑप्शन सी पचहत्तर प्रतिशत और ऑप्शन डी पंचानवे प्रतिशत से अंठानवे प्रतिशत। तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी पंचानवे प्रतिशत से अंठानवे प्रतिशत। इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग इकतालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है ट्रांसफार्मर में, जी तो ट्रांसफार्मर में तेल का प्रयोग करने का उद्देश्य क्या होता है? ऑप्शन ए स्नेहन, ऑप्शन बी इंसुलेशन एवं शीतलन, ऑप्शन सी स्नेहन स्नेहन एवं शीतलन और ऑप्शन डी शीतलन। तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी इंसुलेशन एवं शीतलन। इसी के साथ बढ़ते हैं बयालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तो कहा जा रहा है नमी सोखने के बाद, यह तो नमी सोखने के बाद सिलिका जेल का रंग कैसा हो जाता है? जी हाँ तो सिलिका जेल का रंग कैसा हो जाता है? ऑप्शन ए सफेद, ऑप्शन बी भूरा, ऑप्शन सी पीला और ऑप्शन डी नीला। तो सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी नीला। जी हाँ दोस्तों, सिलिका जेल नमी सोखने के बाद नीला हो जाती है। इसी के साथ बढ़ते हैं तैतालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है एक मीटर ब्रिज में, जी हाँ तो एक मीटर ब्रिज में संतुलित अवस्था में वन बराबर 25 सेंटीमीटर, टू बराबर 75 सेंटीमीटर और प्रतिरोध ज्ञात करना है सेवन ओम्स हो तो अज्ञात प्रतिरोध का मान कितना हो जाएगा? तो ऑप्शन ए 20 ओम्स, ऑप्शन ए 20 ohms, option B 40 ohms, option C 80 ohms और ऑप्शन डी 160 ओम्स। तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ए 20 ओम्स। इसी के साथ बढ़ते हैं चौवालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। कहा जा रहा है डायनेमोमीटर, जी हाँ तो डायनेमोमीटर प्रकार के यंत्र में स्थिर रखा जाता है। जी हाँ तो क्या स्थिर रखा जाता है? ऑप्शन ए प्रेशर कुंडलियों को, ऑप्शन बी धारा कुंडलियों को, ऑप्शन सी प्रेशर कुंडलियों को एवं धारा कुंडलियों को, ऑप्शन डी <coughs> इनमें से कोई नहीं। सॉरी दोस्तों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी धारा कुंडलियों को स्थिर रखा जाता है। इसी के साथ बढ़ते हैं पैंतालीस नंबर क्वेश्चन की ओर, जो कि है कहा जा रहा है विद्युत, जी तो वैद्युत मापक यंत्रों की कंपनी के निर्माण के लिए सबसे उपयुक्त धातु कौन सी है? सबसे उपयुक्त धातु कौन सी है? ऑप्शन ए इस्पात, option B nichrome, option C eureka, option D phosphor bronze. जी हाँ तो, तो सही आंसर दोस्तों फास्फर ब्रॉन्ज। तो इसी के साथ बढ़ते हैं छियालीस नंबर क्वेश्चन की ओर, जो कि हमारे इस वीडियो का सबसे अंतिम क्वेश्चन है। कहा जा रहा है एक बोट इकाई, जी दोस्तों एक बोट इकाई कितनी होती है? जी दोस्तों एक बोट इकाई कितनी होती है? ऑप्शन ए 746 वाट घंटे, ऑप्शन बी सात सौ चौसठ वाट घंटे, ऑप्शन सी 1000 वाट घंटे और ऑप्शन डी छत्तीस हजार वाट। तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ए 746 वाट घंटे। जी हाँ दोस्तों 746 वाट घंटे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं आप लोगों के लिए हर दिन नए नए वीडियोज लाता रहूँ। जी हाँ दोस्तों, और इसका पार्ट फोर जल्द ही आएगा। और जिन लोगों को हमारा सुझाव या शिकायत देनी है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।